दोस्तो धैर्य और हार ना मानने की जिद का एक जीता जाकता उदाहरण। आप सब के सामने प्रस्तुत करना चाहूंगा इस वीडियो में। आपको यकीन नहीं होगा 57 साल की उम्र में TGT का इंटर्व्यू देने पहुंचे दीनानाज्जी। दोस्तो प्रियाग राज की एगटना है उत्तर प्रिदेश माध्यविक सिक्षा सेवाचैन बोर्ड ने मंगलवार से TGT 2016 हिंदी विशय के इंटर्व्यू शुरू की और पहले दिन के साक्षातकार का जो आकर्शन के केंदर रहे वो 57 साल के दीनानाज्टिवारी रहे जो सिक प्रिशक भरती के लिए इंटर्व्यू देने पहुंचे बिलकुल देख लीजे 57 यर ओड मैं इंटर्व्यू देने पहुंचे यहां पर इनका फोटो और सिचुवेशन भी देख सकते हैं इंटर्व्यू सामना करने के बाद जब यह बाहर निकले तो दूसरे प्रितियोग की छात्रों ने घेर लिया सब इनसे जानना चाहते थे कि साक्षातकार में किस प्रिकार के प्रश्ण पूछे गए थे तो इंटर्व्यू में इन्होंने बताया कि विशेशग्यों ने आपके पसंदीदा कवी का विशास्त्र इन सब से related question पूछे मैं आपको बतादू कि सह 16 दिसंबर तक जब की 6 नमंबर से शुरू होए प्रवक्ता TGT के साक्षातकार मंगल को समाप्त हो गया ठीक है तो प्रवक्ता की लिखित परिक्षा एक और दो फर्वरी 2019 और प्रसिक्षित इसना तक की परिक्षा 8 और 9 मार्च को हुई थी पिछले साल अक्टूबर और न इंटर्विव दिया है तो B8 धारक है और B8 धारक होने के बावजूद 57 साल में TGT का हिंदी से हिंदी से इन्होंने रिटन निकाला मतला हिंदी की जो जन्रल की मेरिट थी वो मैं आपको बता दू कि 125 प्रश्न में तीन क्वेस्टन आयोग ने डिलेट किये थे टोटल तो 12 122 प्रश्न में I think 118 नंबर तक जन्रल बुलाया गया था और 116 नंबर OVC को बुलाया गया था ठीक है मतलब लिखित की मैं ये बात कर रहा हूं कि 122 वाने तीन डिलेट करने के बाद 122 प्रश्नों में 118 प्रश्न तक जन्रल को बुलाया गया था I think यह मैं PGT का आपको बत क्योंकि PGT मेरी जानकारी में जिनका हुआ है उनकी मैं बात कर रहा हूं तो TGT का जो कटाफ रहा होगा इसी के आसपास मतलब 115-112 के आसपास इसे कम भी नहीं रहा होगा क्योंकि Hindi में बहुत कटाफ जाती है आप इसे जो TGT का इंटर्यू फेस किया होगा वो जानता होग और बहतर बता सकता है कि इंटर्यू का जो कटाफ था वो कितना गया तो मतलब इसे जोश कहें जुनून कहें कुछ कर गुजरने की शमता कहें या फिर पढ़ाई के लिए नौकरी के लिए पागलपन कहें और देखिएगा इनका सेलेक्शन हो जाएगा आप लोग ये देख दिमाग में होगी कि आखिर 57 एर में ये बंदा यहां पहुंचा है तो पांच साल के लिए ही सही से सरकारी नौकरी का खिताब दिया जाना चाहिए तो आप बताइए कि क्या इन्हें सरकारी नौकरी का खिताब दिया जाना चाहिए कमेंट करके आप लोग अपनी राय thank you so much